pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं में बहुत सारे शारीरिक बदलाव तो होते ही हैं। इसके अलावा एक ऐसा बदलाव गर्भवती महिला के त्वचा में होती है कि नाभि के ऊपर से लेकर नीचे तक एक काली लाइन पड़ जाना, जिसे कि लिनिया नाइग्रा कहा जाता है। इसको लेकर गर्भवती महिलाओं के मन में काफ़ी ज़्यादा सवाल भी होते हैं कि आखिर ये लाइन क्यों होती है और इससे गर्भ में पल रहे शिशु को कोई नुकसान तो नहीं होता या फिर शरीर में इसके कोई दुष्प्रभाव तो नहीं होंगे। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं के मन में ये जानने की उत्सुकता बहुत ज़्यादा रहती है कि क्या nabhi line से पता कर सकते हैं कि गर्भ में पल रहा शिशु लड़का होगा या लड़की होगी। तो सबसे पहले जान ले कि ये काली रेखा होती क्या है। pregnancy के दौरान हाइपर पिगमेंटेशन के कारण महिलाओं के पेट पर ये लाइन बनने लग जाती है। ये लाइन pregnancy के दूसरे तिमाही में गर्भवती महिलाओं के पेट पर दिखनी शुरू हो जाती है। ये लाइन नाभि के नीचे तक होती है और कई महिलाओं को ये नाभि से ऊपर होते हुए छाती तक भी होती है। कुछ महिलाओं में ये लाइन काफ़ी ज़्यादा डार्क होते हैं और कुछ महिलाओं में ये बहुत ज़्यादा हल्के भी दिखाई देते हैं। डिलीवरी के बाद धीरे धीरे ये अपने आप ही समाप्त होने लग जाते हैं। pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं के शरीर में एस्ट्रोजन नाम का हार्मोन होता है। इसके चलते मेलेनिन यानी कि स्किन पिगमेंटेशन का स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। शरीर में मेलेनिन की मात्रा बढ़ जाने की वजह से इस तरीके के गहरे काली लाइन दिखाई देने लग जाते हैं। ये आपके गर्भ में पल रहे शिशु को किसी तरह का कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। ये बहुत ही नेचुरल प्रोसेस होता है pregnancy का। तो चलिए अब जान लेते हैं कि क्या इस nabhi line से पता लगाया जा सकता है कि गर्भ में पलने वाला शिशु लड़का है या फिर एक लड़की है। तो ऐसा कहा जाता है कि गर्भवती महिला के पेट पे ये जो लाइन है बिल्कुल सीधी और गाढ़ी है और नाभि से होकर गुजरती हुई ऊपर छाती तक हो तो गर्भवती महिला के पेट में लड़का होता है। और इसी तरीके से ये लाइन हल्की होती है या फिर तिरछी होती है या फिर ये लाइन जो है वो होती है ये पेट तक ही होती है, तो ऐसे में गर्भवती महिला के पेट में लड़की होती है। ये जो बातें हैं पुराने ज़माने से चलती आ रही हैं, इनका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है, इसे हंड्रेड परसेंट श्योर ना माने। वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।